Hello friends, study with Mayank के करंट अफेयर सेशन में आपका स्वागत है। ये current affair SSC, banking, railway, state PCS, CDS, CAPF, NDA और अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम आदि में सहायक होंगे। आज की डेट है 4 December 2021। तो चलिए आज का करंट अफेयर शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, कैबिनेट समिति ने भारत पर्यटन विकास निगम का नया चेयरमैन निम्न में से किसे नियुक्त किया गया है? Option A Amish Devgan, option B Sambit Patra, option D Manoj Tiwari, option D Ravi Kishan. देखिए, भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता संबित पात्रा को कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने भारत पर्यटन विकास निगम का अध्यक्ष नियुक्त किया है। इससे पहले संबित पात्रा साल 2017 में तेल और प्राकृतिक गैस निगम लिमिटेड में के बोर्ड में गैर आधिकारिक निदेशक के पद पर रह चुके हैं। तो इसका सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन बी संबित पात्रा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांगजन दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शन ए 10 जनवरी, ऑप्शन बी 12 मार्च, ऑप्शन सी 25 अगस्त, ऑप्शन डी 3 दिसंबर। देखिए, समाज के सभी क्षेत्रों में विकलांगता व्यक्तियों के विकलांग व्यक्तियों के अधिकारों और कल्याण को बढ़ावा देने के उद्देश्य से प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांगजन दिवस का आयोजन किया जाता है। सर्वप्रथम संयुक्त राष्ट्र महासभा ने वर्ष 1981 को विकलांगजनों के लिए अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया था। इसके पश्चात 1983 टू 1992 के दशक को विकलांगजनों के लिए अंतर्राष्ट्रीय दशक घोषित किया। वर्ष 1992 में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा प्रतिवर्ष 3 दिसंबर को विश्व विकलांगता दिवस के रूप में मनाने की शुरुआत की गई। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार विश्व में 15.3% आबादी किसी न किसी प्रकार की अशक्तता से पीड़ित है। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या का मात्र 2.21% ही विकलांगता से पीड़ित है। इस दिवस को मनाने का सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य अशक्त अशक्त जनों की अक्षमताओं के मुद्दों पर समाज में लोगों की जागरूकता, समझ और संवेदनशीलता को बढ़ावा देना है। तो इसका जो सही आंसर है वो होगा आपका ऑप्शन डी 3 दिसंबर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने पारिस्थितिक नुकसान की भरपाई के लिए पूरे देश में अब तक कितने करोड़ से अधिक पौधे लगाए हैं? ऑप्शन ए 2.23 करोड़ से अधिक, ऑप्शन बी 1.23 करोड़ से अधिक, ऑप्शन सी 3.23 करोड़ से अधिक, ऑप्शन डी 2.02 करोड़ से अधिक। देखिए, केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने अभी हाल ही में यह कहा है कि देश के में सड़क बनाने के लिए पेड़ों की कटाई के कारण पारिस्थितिकी नुकसान की भरपाई के लिए भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने पूरे देश में 2.23 करोड़ से अधिक पौधे लगाए हैं। मंत्री ने राज्यसभा को दिए गए एक लिखित उत्तर में यह कहा है कि वर्ष 2017 से एनएचएआई द्वारा लगाए गए पौधों की कुल संख्या 2.23 करोड़ है। उन्होंने यह भी कहा कि एनएचएआई ने यह सुनिश्चित किया है कि मौजूदा राष्ट्रीय राजमार्गों को चौड़ा करने के लिए कम से कम पेड़ों की कटाई की जाए? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन ए 2.23 करोड़ से अधिक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। भारत जी ट्वेंटी ट्रोइका में शामिल हुआ है। भारत के अलावा जी ट्वेंटी ट्रोइका में शामिल अन्य दो देश कौन से हैं? ऑप्शन ए इटली और इंग्लैंड, ऑप्शन बी अमेरिका और इंग्लैंड, ऑप्शन सी इंडोनेशिया और इटली, ऑप्शन डी इंडोनेशिया और इंग्लैंड। देखिए हाल ही में जी ट्वेंटी ट्रोइका में शामिल हुआ है भारत है, तो जी ट्वेंटी ट्रोइका इंडोनेशिया, भारत और इटली से बना है। ट्रोइका वर्तमान अध्यक्ष इंडोनेशिया, पिछले अध्यक्ष इटली और भविष्य के अध्यक्ष भारत से बना है। जी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक सहयोग का प्रमुख मंच है जो इस मान्यता को दर्शाता है कि वैश्विक समृद्धि अन्योन्याश्रित है और हमारे आर्थिक अवसर और चुनौतियां आपस से जुड़े हुए हैं। भविष्य की बेहतर तैयारी के लिए जी ट्वेंटी देश एक साथ आए हैं। जी ट्वेंटी के संस्थापक सदस्य के रूप में भारत ने विशेष महत्व विशेष महत्व के मुद्दों और दुनिया भर के सबसे कमजोर लोगों को प्रभावित करने वाले मुद्दों को उठाने के लिए इस मंच का उपयोग किया है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी इंडोनेशिया और इटली। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ की नई डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर निम्न में से किसे बनाया गया है? Option A Amartya Sen, option B Raghuram Rajan, option C Gita Gopinath, option D Urjit Patel. देखिए अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ की नई डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर गीता गोपीनाथ को बनाया गया है। आईएमएफ ने हाल ही में घोषणा की है कि गीता गोपीनाथ अगले महीने जॉफ्री ओकामोतो की जगह लेगी, जो फर्स्ट डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर बनेगी। आईएमएफ की चीफ क्रिस्टलिना जॉर्जीवा के बाद गीता गोपीनाथ का ही नंबर होगा। ऐसा पहली बार होगा जब वॉशिंगटन स्थित इस अंतर्राष्ट्रीय संस्था में शीर्ष के दो पदों पर महिलाएं बैठेगी। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी गीता गोपीनाथ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। असम राज्य सरकार ने राज्य का सर्वोच्च नागरिक सम्मान असम वैभव निम्न में से किसे प्रदान करने की घोषणा की है? Option A Ratan Tata, option B Cyrus Mistry, option C Natarajan Chandrasekaran, option D Rajesh Gopinathan. देखिए असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा ने रतन टाटा को असम वैभव सम्मान देने की घोषणा की है। मुख्यमंत्री ने कहा कि असम के लोग राज्य में कैंसर की देखभाल के लिए उनके असाधारण योगदान के लिए उद्यमी के बहुत आभारी हैं। रतन टाटा की पहल पर टाटा ट्रस्ट ने असम सरकार के सहयोग से साल 2018 में 19 कैंसर देखभाल इकाई स्थापित करने का निर्णय लिया है। इसका शिलान्यास रतन टाटा ने किया था। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन ए रतन टाटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
वॉल्ट डिज्नी ने अपने 98 साल के इतिहास में पहली बार किस महिला अध्यक्ष की नियुक्ति की है? Option A Renuka Jagtiani, option B Kiran Mazumdar Shaw, option C Roshni Nadar, option D Susan Arnold. देखिए, वॉल्ट डिज्नी ने अपने 98 साल के इतिहास में पहली बार किसी महिला के हाथों में अपनी बागडोर सौंपी है। दरअसल 67 साल की सूजन अर्लॉन्ड कंपनी की नई बोर्ड अध्यक्ष होगी। वह 14 साल से डिज्नी बोर्ड की सदस्य हैं और 31 दिसंबर से मौजूदा अध्यक्ष बॉब इगर की जगह लेंगी। बॉब इगर ने करीब 15 साल इस पद पर काम करने के बाद पिछले वर्ष इस्तीफा की घोषणा की है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन डी सूजन अर्लॉन्ड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन, प्रतिवर्ष विश्व भर में राष्ट्रीय समुदाय के बीच कंप्यूटर साक्षरता को लेकर जागरूकता पैदा करने के हेतु करने हेतु विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए एक दिसंबर, ऑप्शन बी दो दिसंबर, ऑप्शन सी तीन दिसंबर, ऑप्शन डी चार दिसंबर। देखिए, प्रतिवर्ष दो दिसंबर को विश्व भर में राष्ट्रीय समुदाय के बीच कंप्यूटर साक्षरता को लेकर जागरूकता पैदा करने और डिजिटल साक्षरता को बढ़ावा देने हेतु विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस मनाया जाता है। यह दिवस तकनीकी कौशल को बढ़ावा देने पर जोर देता है। इस दिवस का लक्ष्य बच्चों और महिलाओं को और अधिक सीखने तथा कंप्यूटर से अधिक से अधिक उपयोग करने में सक्षम बनाना है। कंप्यूटर का ज्ञान वर्तमान समय में काफी महत्वपूर्ण माना जाता है क्योंकि यह बहुत सटीक, तीव्र तीव्र है और कई कार्य को एक साथ आसानी से पूरा करने में सक्षम है। इसके अलावा यह स्वयं में बड़ी मात्रा में डेटा संग्रहित कर सकता है और इंटरनेट का उपयोग करके विभिन्न पहलुओं पर जानकारी प्राप्त करने में भी सहायता करता है। इस वर्ष विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस का विश्व विषय जो है वो मानव केंद्रित रिकवरी के लिए साक्षरता, डिजिटल विभाजन को कम करना है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन बी दो दिसंबर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। भारत के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की जयंती कब मनाई जाती है? ऑप्शन ए एक दिसंबर, ऑप्शन बी दो दिसंबर, ऑप्शन सी तीन दिसंबर, ऑप्शन डी चार दिसंबर। देखिए, तीन दिसंबर 2021 को उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने भारत के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को उनकी जयंती पर श्रद्धांजलि दी है। तीन दिसंबर 1884 को जन्मे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद एक स्वतंत्रता कार्यकर्ता, वकील, विद्वान और भारत के पहले राष्ट्रपति थे। जब भारत एक गणतंत्र बना तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का अध्यक्ष चुना गया। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद वर्ष 1950 से उन्नीस सौ बासठ तक देश के राष्ट्रपति रहे। वो देश के सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाले राष्ट्रपति हैं। इसके अलावा वे राष्ट्रपति के दो तो, राष्ट्रपति के तौर पर दो पूर्ण कार्यकालों तक सेवा देने वाले एकमात्र राष्ट्रपति भी हैं। राजेंद्र प्रसाद को वर्ष 1962 में सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया है। राजेंद्र प्रसाद का 78 वर्ष की आयु में 28 फरवरी 1983 को निधन हो गया। पटना में राजेंद्र स्मृति संग्रहालय उन्हें समर्पित है।
तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी 3 दिसंबर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। किस राज्य सरकार ने हाल ही में जम्मू कश्मीर पारंपरिक नमदा शिल्प को पुनर्जीवित करने और बढ़ावा देने के लिए एक पायलट परियोजना शुरू की है? Option A Uttar Pradesh, option B Himachal Pradesh, option C Jammu और कश्मीर, ऑप्शन डी उत्तराखंड। देखिए यहाँ पे मुझे राज्य नहीं लिखना था, हाल ही में, ठीक है। देखिए सरकार ने हाल ही में जो है जम्मू कश्मीर में पारंपरिक नमदा शिल्प को पुनर्जीवित करने और बढ़ावा देने के लिए एक पायलट परियोजना शुरू की है, जिसका उद्देश्य राज्य के कालीन निर्यात को 600 करोड़ रुपए से 6000 करोड़ रुपए तक बढ़ाने का प्रयास करना है। नमदा परियोजना से श्रीनगर, बारामूला, गांदरबल, बांदीपोरा, बड़गाम और अनंतनाग सहित कश्मीर के छह जिलों में 30 नमदा समूह के 2250 लोगों को लाभ मिलेगा। नमदा सामान्य बुनाई प्रक्रिया के बजाय फेल्टिंग तकनीक के माध्यम से भेड़ के ऊन से बना एक गलीचा है। कच्चे माल की अनुपलब्धता, कुशल जनशक्ति और विपणन तकनीकों की कमी के कारण वर्ष 1998 से वर्ष 2008 के बीच इस शिल्प के निर्यात में लगभग 100% की गिरावट दर्ज की गई है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी जम्मू और कश्मीर। यहाँ पे क्वेश्चन ऐसे होगा कि सरकार ने हाल ही में किस राज्य में, ठीक है, किस राज्य में पारंपरिक नमदा शिल्प को पुनर्जीवित करने और बढ़ावा देने के लिए एक पायलट परियोजना शुरू की है? तो इसका आंसर होगा जम्मू और कश्मीर। तो ये थे आज के करंट अफेयर। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching, have a nice day, take care.